नमस्कार साथियों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर मेरे चैनल Chemistry Zilla में। और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं यूपी डीएलएड से रिलेटेड। तो बड़े सारे लोग पूछ रहे थे यूपी डीएलएड का क्या होगा इस बार, यूपी डीएलएड क्यों, क्योंकि अभी तक नोटिफिकेशन आया नहीं है, तो इसको लेकर के बहुत सारे लोगों के मन में विचार है कि मतलब यूपी डीएलएड इस साल आएगा भी कि नहीं आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ बातें क्लियर कर दूं मैं यूपी डीएलएड से रिलेटेड। बातें ये हैं कि यूपी डीएलएड इस बार आएगा ज़रूर, लेकिन थोड़ा सा डिले हो रहा है। डिले इसलिए हो रहा है क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जिनका अभी तक फाइनल ईयर का रिज़ल्ट जारी नहीं हुआ है, और वो फाइनल ईयर का रिज़ल्ट फिर फाइनली आपका लगता है। क्यों? क्योंकि भाई जो डी यूपी डीएलएड होता है वो टोटली मेरिट बेस्ड है। तो मेरिट बेस्ड होने की वजह से इसमें होता क्या है कि आपके टेंथ का, आपके ट्वेल्थ का और आपका ग्रेजुएशन का मार्क्स जो है उनको ऐड किया जाता है और ऐड करके एक मेरिट बनाई जाती है, और उसी मेरिट के बेसिस पे फिर आपको कॉलेज मतलब कट ऑफ आपका क्लियर होता है और एक गवर्नमेंट द्वारा एक कट ऑफ जारी किया जाता है। जैसे सपोज जनरल के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहती है वो 225 से लेकर के 230 के बीच में रहती है। इतनी कट ऑफ अगर जनरल से आप बिलोंग कर रहे हैं और इसके आसपास अगर आपका ग्रेजुएशन, हाई स्कूल और इंटर जोड़ करके आ रहा है तो आपको डाइट कॉलेज मिल सकते हैं, आई मीन गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकते हैं, ठीक है। और अदरवाइज़ अगर इससे कम है तो फिर आपको नॉर्मल कॉलेज मिलेगा, दैट इज़ आपको मिलेगा प्राइवेट कॉलेज। तो आप इस बात को समझ लीजिए कि दस हज़ार के आसपास आपकी सीटें हैं डाइट में और लगभग लगभग दो लाख पच्चीस हज़ार के आसपास की आपकी सीटें हैं प्राइवेट कॉलेज में। तो डाइट कॉलेज में ही ज़्यादा दिक मतलब मारामारी है इस वजह से, क्योंकि डाइट कॉलेज में फ़ीस आपकी बहुत कम लगती है। डाइट कॉलेज में दो साल की जो फ़ीस होती है आपकी, डाइट कॉलेज में जो आपकी दो साल की फ़ीस रहेगी वो अप्रॉक्स आप मान के चलिए कि बीस हज़ार के आसपास होगी। डाइट कॉलेज में आपकी फ़ीस जो होगी वो ट्वेंटी के के आसपास होगी। और जब वही प्राइवेट कॉलेज जो है उनकी फ़ीस जो होगी वो आपकी एक लाख रुपए आप मान के चलिए कि एक लाख रुपए वो आपसे किसी स्थिति में ले लेंगे दो साल में, ठीक है। टोटल चार सेमेस्टर होते हैं, चार सेमेस्टर में आपके चार बार एग्ज़ाम होंगे, दो साल का कोर्स होता है, डिप्लोमा है ये। और इसमें मैं बता दूं कि जनरल कैटेगरी वालों के लिए सात सौ और बाकी S C S T P H वालों के लिए पाँच सौ रुपये का आवेदन शुल्क लिया जाता है। दूसरी बात ये कि अगर हम इसके बात करें कि सर एलिजिबिलिटी क्या है, तो एलिजिबिलिटी के नाम पर आपको पता होना चाहिए कि थर्टी फाइव ईयर्स की एज यहाँ पर मैक्सिमम है थर्टी फाइव ईयर्स की एज, और जनरल वालों के लिए ये याद रखेंगे, ठीक है। और ओबीसी वालों के लिए और S C S T P H वालों के लिए चार साल और एक्स्ट्रा मिलते हैं, मतलब चालीस ईयर, फोर्टी ईयर्स तक आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं, और जनरल वाले थर्टी फाइव ईयर्स तक फिल कर सकते हैं, ठीक है। और रही बात कि कब तक इसका नोटिफिकेशन आ रहा है, तो नोटिफिकेशन इसका आएगा वही कोई मान के चलिए कि अगस्त के फर्स्ट वीक तक आएगा। अगस्त के फर्स्ट वीक तक नोटिफिकेशन रिलीज़ होना चाहिए, क्योंकि अभी मैं मेन वेबसाइट पे ही हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ भी ऐसा दिया हुआ नहीं है जिससे हमको ये पता चले कि मतलब डीएलएड का रजिस्ट्रेशन या फिर उससे रिलेटेड नोटिफिकेशन का कुछ 2024 से रिलेटेड, तो ऐसी कोई जानकारी अवेलेबल नहीं है। तो अभी तक के लिए तो कोई जानकारी अवेलेबल नहीं है, लेकिन हाँ ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि मतलब फर्स्ट वीक में आपका ये सब आ जाएगा, ठीक है। First week of August, August के फर्स्ट वीक तक आ जाना चाहिए। तो होपफुली आपको सारी बातें मैं समझा पाया यूपी डीएलएड से रिलेटेड। एक बात और आपको क्लियर कर दूं, वो ये है कि इस यूपी डीएलएड में सिर्फ और सिर्फ यूपी के जितने लोग डोमिसाइल जिनके पास है यूपी का, सिर्फ वही डीएलएड यूपी से कर सकते हैं, बाकी अदर स्टेट वाले नहीं कर सकते, ठीक है। तो सिर्फ यूपी वाले ही डीएलएड के लिए फॉर्म एलिजिबल हैं, बाकी दूसरे स्टेट के जो भी हैं वो एलिजिबल नहीं है। तो इस बात का भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि यूपी वाले ही सिर्फ एलिजिबल होते हैं, ठीक है। तो अदर स्टेट का यहाँ पर कोई सीन नहीं है। खैर ये सारी एलिजिबिलिटी की बातें थी, ये सब क्राइटेरिया था। फॉर्म जल्दी निकलेगा। और अगर आपको यूपी डीएलएड से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए, यूपी डीएलएड से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए होती है, तो डेफिनेटली आप मेरे चैनल पे जुड़े रह सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले आपको अपडेटेड अपडेट आपको इन्फॉर्मेशन यहीं से मिलेगी। तो अभी तक के लिए वीडियो में इतना ही रखता हूँ। बाकी यूपी डीएलएड से रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आता है तो मैं सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचाने का काम करूँगा, ठीक है। मुझे सुनने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.